हम्म दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि जिस गोट फार्मिंग व्यवसाय को लेकर के शहरों में लोग इनके लिए चूनी, भूसा, इन सभी चीज़ों का अरेंजमेंट करते हैं, असल में एक ट्रेडिशनल पद्धति क्या है, एक असली एक वास्तविक पद्धति क्या है बकरियों को पालने की, किस तरह से बकरियां पालनी चाहिए, एक आदर्श स्थिति जिसमें बकरियां सबसे अच्छी तरीके से पलाई पर रह सकती हैं। सबसे पहली बात तो ये कि भूसा और चूनी या आटा या सूखा चारा खा करके बकरियां रह तो सकती हैं, हफ्ते में अगर उनको एक दिन हरा चारा मिल रहा है, लेकिन जिस प्रकार एक इंसान कमाने खाने के लिए अपने गांव को छोड़ करके शहर में जाता है और एक दस बाई दस के कमरे का किराया देता है और उसी में तीन चार लोग शेयर करके, रेंट शेयर करके रहते हैं और खाना बना के खाते हैं और जाते हैं काम करने, लौट के आते हैं। वहाँ पर उनकी जो ग्रोथ होती है इधर फिजिकली और मेंटली, और एक गांव में रहने वाला इंसान जो रोज़ अपने खेत मेड़ पर टहल रहा है, गांव में घूम रहा है, लोगों से बातचीत कर रहा है, अच्छे से खाना पीना खा रहा है, तो जि, जिस तरह वो फिजिकली मेंटली बड़ा होगा, दोनों में बड़ा फ़र्क होता है। उसी तरह वही वही जस्ट सेम चीज़ें हैं बकरियों के साथ भी। अगर इन्हें आप इनके वास्तविक परिदृश्य में रखेंगे तो इनकी ग्रोथ अच्छी होगी, इनमें बीमारियां कम आएंगी, ये फुर्त होंगी और ये वेट गेन अच्छा करेंगी। और सबसे बड़ी बात जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो ये कि आपकी पलाई का खर्च भी कम आएगा। मेरी बकरियां 12 अगस्त से लेकर के 27 फरवरी तक शहर में रही थी और वहाँ पर चूनी, भूसा, आटा ये खाती थी, कभी कभी पत्तियाँ खरीद कर मैं लाता था। लेकिन जब मैंने अपना फार्म हाउस डेवलप किया तो उसके बाद से मेरी बकरियाँ इस तरह से पलाई पर रहती हैं और शाम को चार बजे के आसपास इनको बाहर निकाल दिया जाता है। आज मैं इस वीडियो को इसलिए बना पा रहा हूँ कि टिर्रू जी अपने घर पर गए हुए हैं क्योंकि उनकी बहन की शादी है, तो इसलिए इन बकरियों को लेकर के मैं खुद निकला हूँ और मेरा एक भाई है वो वापस गया है थोड़ा काम से। बकरियों को आप देख सकते हैं, मेरे झुंड की बकरियां कैसी हैं। ये बकरी बच्चे देने वाली है एक से डेढ़ महीने में। सामने जो काली बकरी आपको दिख रही है वो दो बच्चे दे चुकी है। इसके बगल में ये दोनों बकरियां, इनमें से एक बकरी जो पीछे काली है वो बच्चा देने वाली है, दो से तीन बच्चे देने वाली बकरी है वो। इधर आप बच्चों को देख रहे होंगे और इन दोनों बच्चों के सामने जो सफ़ेद बकरी है वो भी प्रेग्नेंट है। एक बकरी आगे दो पैरों पर बैठी हुई है, वो भी प्रेग्नेंट है। और इस तरह से भी मेरे झुंड में करीब करीब सात से आठ बकरियां अगले दो से ढाई महीने में बच्चा देने वाली हैं। और काफ़ी सारी बकरियां ऐसी भी हैं जो फर्स्ट टाइम प्रेग्नेंट हैं। हमारे यहाँ के बच्चे इस बार प्रेग्नेंट हो गए हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं करीब छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, तीस बकरियों का झुंड है पूरा। और कुछ बकरियां मैं बढ़ाने भी वाला हूं बहुत जल्द, जैसे ही मेरा शेड निर्माण का कार्य पूरा होता है।
थोड़ा करीब से इन सभी बकरियों को आपको दिखा दे रहा हूँ। ये दो बच्चे भी आज पंद्रह दिन के हुए हैं। एक मेल है, एक फीमेल है। प्योर बरबरी बच्चे हैं। इसकी माँ बगल में चल रही है। मेल को मैंने सोचा है अपने फार्म पे अगला ब्रीडर बनाऊंगा। ये है मेरे फार्म का ब्रीडर और ये है, ये भी बकरी दो ढाई महीने तीन महीने की गाभिन है। सारी बकरियां स्वस्थ हैं, घूम टहल के अपनी चराई कर रही हैं। दूर दूर तक खेत खाली हैं, इसमें बिंदास इनके लिए चारा पर्याप्त मिल जाता है, हरी घास मिल जाती है। सूख किसान तो यहाँ नीचे भी गिरा होता है बहुत सारा गेहूं, उसको ये लोग खा लेती हैं, जिससे इनके दाने की नीड पूरी हो जाती है। और जो भी इनको अपने शरीर को मेंटेन करने के लिए जो भी चीज़ें चाहिए होती हैं, साइलोज चाहिए होता है, वो सारी चीज़ें इनको हरे चारे में और गेहूं के दाने में या जो भी दाना इनको सूखा हुआ मिलता है, सारी पत्तियां खाती हैं, सारी हरी पत्तियां। तो इनके विकास के लिए ये इस तरह से चराई पर रखना इनको सर्वोत्तम पद्धति है स्टाल फीड के बजाय। तो मेरा अपने किसान भाइयों से यही अनुरोध है कि कोशिश करें, यदि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा लेना है और साथ साथ बकरियों में कम बीमारियां आए, आपको टेंशन कम हो, तो इसके लिए आप हमेशा बकरियों को चराई पर ही रखें, कोशिश करें अगर हो सके तो। अन्यथा अगर किसी की मजबूरी है तो स्टाल फीड पर रखना भी कोई बुरा नहीं है, लेकिन स्टाल फीड पे आपके खर्चे ज़्यादा आएंगे, बकरियां जल्दी बीमार होंगी, ज़्यादा से ज़्यादा बीमार होंगी। लेकिन चराई पर निकलने से बकरियां स्वस्थ भी रहेंगी, आपका खर्चा बचेगा और आप इस गोट फार्मिंग के व्यवसाय में अच्छी उन्नति कर सकेंगे, अच्छा लाभ कमा सकेंगे। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलेंगे ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।